असलाम ओलेकुम वेलकम टुट्वी स्टूट्ट यूपाज के इस लेक्चर में चेप्रेट 3 आइकाम पार्ट 1 बिजनसमेद बुख शाहिद जमाल की चेप्रेट एंट्रस्ट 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 एंविटी इस तो यहां पर हमें प्रेजंट वेली फाइंड करनी है तो उसके लिए पहले हमें फिचर वेली फाइंड करनी है a is equal to r 1 plus r n minus 1 upon r ठीक है so r is equal to i upon m i upon m यानिके 0.12 divided by semi-annually यानिके 2 तो यह होगे 0.06 ठीक है और n is equal to m multiply by t so 2 multiply by 5 10 so r में हमारे पास क्या आजाएगा 10,000 यहां पर 1 plus 0.06 10 minus 1 upon 0.06 तो नों को plus करके इसका exponent निकालेंगे तो हमारे पास आएगा 1.790 1.790 847 697 minus 1 upon 0.06 तो नों को minus करके डिवाइट करेंगे तो हमारे पास आजाएगा 13.180 79494 हो सकता है points के बाद की जो value है वो change आ सकती है जब आप solve करें अगर खुद से क्योंकि हम अगर कोई value round off कर रहे हैं कई value round off नहीं कर रहे हैं ठीक है तो इस वज़ासे जो point की value है point के बाद की जो value है वो different आ सकती है क्योंकि कई जगा हम round off करते हैं करें जगा जो book वालोंने जो answer दिया उसमें उन्होंने round off नहीं किया वाद ठीक है तो इस तरह point के बाद वाले जो digits है वो change हो सकते हैं तो दोनों को हमने multiply करना है 131807.95 ठीक है future value आ गई present value निकालते हैं PV is equal to FV 1 upon 1 plus R whole power n FV की जगा यानि के future value 131807.95 1 upon 1 plus R में आ जाएगा हमाँ पस 0.06 और n में 10 131807.95 यहां पर हमने इन दोनों को plus करके divide किया वन से और 10 पे exponent निकाला तो हमारा जो answer आया वो है 0.55839 4776 तो दोनों को multiply किया तो answer आया 736 00.8 ठीक है answer तो यह था question उमीद करती हूँ आपको अच्छे समझ आया होगा मजीद exercises and questions के लिए जड़को करें subscribe साथ यह अपने classmate and friends से share भी ज़रू करें मिलते हैं next video में तब तक के लिए Allaah Hafiz sub indo by broth3rmax